मेरे प्यारे बच्चों, आपको हिंदी दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे हिंदी। तो आप सभी अपनी हिंदी की बुक लीजिए और पार्ट नंबर 10 खोलिए, काबुली वाला। काबुली वाला। मेरी पाँच साल की लड़की मिनी से घड़ी भर भी बोलने के बिना नहीं रहा जाता। संसार में जन्म लेने के बाद, भाषा सीखने के बाद उसने केवल एक वर्ष का समय खर्च किया। मिनी नाम की एक लड़की थी तो उसके फादर उसे बता रहे हैं कि मिनी जो थी वो बचपन में से ही बहुत बोलना शुरू कर दिया था। उसने एक साल के अंदर अंदर उसने सब कुछ सीख लिया और बहुत ज़्यादा बोलने लगी थी। वो बिना प्रश्न किए चुप नहीं रहती थी, चाहे कुछ भी हो जाए उसे चुप रहने में कोई दिक्कत नहीं होती थी। उसकी माँ उसे बहुत बार डांट कर उसका मुँह बंद कर देती थी, किंतु उसके पापा ऐसा नहीं करते थे। एक दिन सुबह सुबह जब मिनी ने अपने पापा के पास जाकर पूछा कि पापा रामदयाल दरबान जो है वो काक को कोआ कहता है, वह कुछ नहीं जानता। इससे पहले उसके पापा उसे कुछ कहते तो उसने दूसरी बात छेड़ दी। बाबूजी भोला कहता है कि आकाश में हाथी सूंड से पानी फेंकता है, उसी से वर्षा होती है। बाबूजी भोला झूठ बोल रहा है। इस बार भी उसके पापा ने उसे कोई जवाब नहीं दिया। उसके पापा ने कहा, मिनी जो तू जा भोला के साथ खेल, मुझे कुछ काम है। एक बार उसने अपने पापा से प्रश्न किया कि पापा, आप मुझे ये बताइए कि बाबूजी बाबूजी, माँ तुम्हारी क्या लगती है? तो इससे उसके पापा बहुत अजीब लगा उनके पापा को तो उसने कहा कि जा तू बाहर जाके खेल ले, मुझे अभी काम है। तो मिनी वहीं खेलने लग गई। मिनी का जो कमरा था, मिनी के पापा का जो कमरा, उसका कमरा सड़क के किनारे था। वह अचानक खेल छोड़कर कमरे की ओर दौड़ी और ज़ोर से चिल्लाने लगी, काबुली वाले, ओ काबुली वाले। तो कंधे पर मेवों के झोले लटकाए एक लंबा सा काबुली धीमी चाल से सड़क पर जा रहा था। जैसे ही वह घर की ओर आने के लिए मुड़ा, मिनी अंदर भाग गई। मिनी उससे डर गई। काबुली वाला मुस्कुराता हुआ अंदर आया। उसे बुलाकर उसने कुछ ना खरीदा अच्छा नहीं लगा। मैंने उससे कुछ सौदा खरीदा, फिर वह बोला, बाबूजी, आपकी लड़की कहाँ गई? वो मुझे देख के डर कर भाग गई। तो मैंने उससे कहा कि मिनी का डर दूर करने के लिए मिनी को उसके पापा ने उसे बुला लिया और उससे काबुली ने झोली से कुछ किशमिश और बादाम निकालकर मिनी को देने चाहे, लेकिन मिनी ने उससे नहीं लिए। वह डरकर अपने पापा से चिपक गई। कुछ दिन बाद किसी अचानक काम से उसके पापा को बाहर जाना था तो उसने देखा कि मिनी काबुली वाले से खूब हंसकर बातें कर रही थी और काबुली वाला मुस्कुरा करता हुआ उसकी बातें सुन रहा था। तो मिनी को अपने पिता के अलावा ऐसे धैर्यवान श्रोता नहीं मिला था। मुझे लगा कि मुझे पता चला काबुली वाला प्रतिदिन आता है तो उसने किशमिश बादाम लेकर मिनी छोटे से छोटा हृदय पर अधिकार कर लिया था। दोनों में खूब बातें होने लगी, वे खूब हँसते रहते। एक तरह से वो दोनों दोस्त बन गए थे, काबुली वाला और मिनी। तो मिनी ने काबुली वाले से हँसते हुए पूछते, काबुली वाले और काबुली वाले तुम्हारी झोली में क्या है? तो रहमत नाम का जो काबुली वाला था, उसने वो कहता है हाथी। तो मिनी उससे फिर पूछी, तुम ससुराल कब जाओगे? तो मिनी ससुराल शब्द का अर्थ नहीं जानती थी। तो उस, लेकिन उसने सवाल का जवाब ज़रूर दिया। भले ही वो अर्थ ना जानती हो, लेकिन उसने जवाब दिया कि जब तुम ससुराल जाओगे, मैं तब जाऊँगी। रहमत अपना मोटा घुसा तान कर कहता, हम तो ससुर को मारेगा। तो इस पर मिनी खूब हँसी। हर साल सर्दियों के अंत में रहमत अपने देश जाता था। जाने से पहले वह सब लोगों से पैसा वसूल करने में लगा रहता था। उसे घर घर घूमना पड़ता था, फिर भी दिन में एक बार मिनी से मिलने ज़रूर आता था। एक दिन सवेरे से मैं, सवेरे सवेरे मैं जो मिनी के पापा थे, वो उसके कमरे में बैठे हुए थे तो वह बाहर सड़क पर बहुत शोर हो रहा था। तो जब उसने देखा तो उसने देखा, उसके पापा ने देखा कि रहमत जो काबुली वाला था, जो मिनी के पास आता था, उसे पुलिस वाले पकड़कर ले जा रहे थे। तो उन्होंने पूछा, ऐसा क्या हुआ? तो उसने कहा कि इसने एक आदमी को चाकू मार दिया है, इसलिए हम इसे पकड़कर ले जा रहे हैं। तो रहमत को ना फिर कई साल की सजा हो जाती है। तो इसने मिनी बड़ी हो जाती है। तो मिनी, एक बार मिनी की शादी तय हो जाती है। तो कई साल बीत गए तो आज मिनी की शादी है। लोग आ जा रहे हैं तो उसके पापा उसके कमरे में बैठे हुए शादी का हिसाब किताब लिख रहे थे। इतने में रहमत आकर सलाम करके एक और खड़ा हो गया। पहले तो मैं उस पहचान ही ना सका, उसके पास ना तो झोली थी, ना ही चेहरे पर जैसी खुशी, पहले जैसी खुशी थी। ध्यान से देखकर तो पहचाने कि ये रहमत है। बहुत देर बाद उसको पापा को लगा मिनी के कि ये तो रहमत जेल से छुट के आ गया है। तो रहमत ने मिनी के बारे में पूछा। तो उसके पापा ने सोचा कि आज तो शुभ दिन है, मैं आज ऐसे कातिल को अपने घर में नहीं रहने दूँगा, मिनी से मिलने नहीं दूँगा। तो उसके पापा कहते हैं कि आज तो मेरे घर में ज़रूरी काम चल रहा है, तुम फिर कभी आना। इस तरह कहकर काबुली वाला जो है घर जाने के लिए मुड़ता है, लेकिन उसका मन नहीं मानता। वो कहता है कि एक बार बेटी से मिलवा दो, उसे देखकर ना मुझे अपनी बेटी याद आ जाती है। तो जैसे ही काबुली वाला उदास होकर सलाम करके दरवाजे से बाहर चला तो सोच रहा था कि उसे वापस बुलाऊं। इतने में स्वयं ही लौट आया, बोला, मेरा थोड़ा सा मेवा बच्ची के लिए लाया था, उसे दे दीजिएगा। मैंने उसे पैसे देने चाहे, पर उसने कहा, बहुत, आपकी बहुत मेहरबानी है बाबू साहब, पैसे रहने दीजिए। फिर जरा ठहर कर बोला, आपकी बेटी जैसी मेरी भी एक बेटी है। मैं उसकी याद कर करके उसे बच्ची के लिए थोड़ा सा मेवा ले आया करता हूँ, मैं यहाँ सौदा बेचने नहीं आता। मिनी को देखकर काबुली वाले को जो है अपनी बेटी याद आती थी। इसीलिए उसे लगता था कि मैं मिनी को मेवे देता हूँ तो जैसे अपनी बेटी को दे रहा हूँ। काबुली वाले ने अपने कुर्ते की जेब में हाथ डाल कागज़ का एक टुकड़ा निकाला। देखा कि कागज़ पर छोटे से हाथ के पंजे की छाप थी। हाथ की थोड़ी सी कालिख लगाकर वह छाप ले ली गई है और इस बेटी की इस याद को छाती से लगाकर रहमत हर साल कोलकाता की गलियों में सौदा बेचने आता है। यह देखकर मिनी के पापा की आँखों में आँसू हो गए। वह सब कुछ भूलकर उसने, उन्होंने मिनी को बुलाया। मिनी पूरी तरह सजी धजी जब शर्म से सिकड़ी हुई काबुली वाले के पास आकर खड़ी हुई तो रहमत ने उसे देखा और कहा, लल्ली सास के घर जा रही है क्या? तो मिनी अब सास का समझती थी, मारे शर्म के उसका मुँह लाल हो गया। मिनी के जाने के बाद रहमत एक गहरी सांस लेकर वहीं ज़मीन पर बैठ गया। उसकी समझ में ये नहीं आ रहा था कि एकाएक स्पष्ट हो रही थी कि उसकी बेटी भी इतने दिनों में बड़ी हो गई होगी। इन आठ सालों में पता नहीं उस पर क्या बीती होगी। उसकी याद में खो गया। पहले कुछ रुपए निकालकर उसके हाथ में दिए और कहा, रहमत, तुम अपनी बेटी के पास जाओ और अपने देश लौट जाओ। तुम्हारा तुम्हारी बेटी तुमसे मिलेगी तो इसमें मेरी बेटी का भी कल्याण हो जाएगा। Okay students, good luck.